हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकिता आपकी English एजुकेटर स्वागत करती हूँ आपका Magnet Brains Hindi पर, जहाँ आपको मिलता है high quality education with so many top courses CBSE, UP, MP, Bihar, Delhi, Rajasthan board, class six से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के सभी स्टूडेंट्स के लिए ये सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं और वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके अलावा Magnet Brains English medium पर केजी से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के लिए cbse बोर्ड अवेलेबल है और वो भी अगेन फ्री ऑफ कॉस्ट। तो यानी स्टूडेंट्स, चाहे Magnet Brains Hindi medium हो या फिर English मीडियम हो, दोनों ही चैनल्स पे फ्री एजुकेशन अवेलेबल है, जिसका फ़ायदा आपको ज़रूर से ज़रूर उठा ही लेना चाहिए क्योंकि ये बहुत शानदार अपॉर्चुनिटी है। इसके अलावा अगर आपको ई नोट्स या ई बुक्स चाहिए तो वो भी आपको ईजीली मिल जाएंगे। ई नोट्स जो हैं स्टूडेंट्स, उनकी जानकारी मैं थोड़ी सी आपको दे दूं कि ये, अ, प्रैक्टिस सेट्स के साथ तो अवेलेबल हैं ही, इसके अलावा ऑर्गेनाइज्ड फॉर्मेट में अवेलेबल हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित हो सकते हैं। अब ये आपको मिलेंगे कैसे? इनके जो लिंक्स हैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए, दी गई हैं, तो जैसे ही इन लिंक्स पर आप क्लिक करोगे आपको ई बुक्स और ई नोट्स से रिलेटेड सारी की सारी जानकारी आसानी से मिल जाएगी। I hope ये पूरी तरीके से क्लियर है। इस इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बाद हम बढ़ते हैं हमारे आज के टॉपिक पे, जो कि है extract based questions of the chapter discovering Tut, the saga continues. तो जल्दी से इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। जो सबसे पहला एक्सट्रैक्ट है स्टूडेंट्स वो है, he was just a teenager when he died, the last heir of a powerful family that had ruled Egypt and its empire for centuries. He was laid to rest, laden with gold and eventually forgotten. Since the discovery of his tomb in 1922, the modern world has speculated about what happened to him, with murder being the most extreme possibility. Now, leaving his tomb for the first time in almost 80 years, Tut has undergone a CT scan that offers new clues about his life and death and provides precise data for an accurate forensic reconstruction of the boyish pharaoh. यानी स्टूडेंट्स, इस वाले एक्सट्रैक्ट में बताया गया है, टुट के बारे में ही बता रहे हैं कि वो कितनी जल्दी एज में मर गया था या वो बेसिकली जब ज़िंदा था तो एक्चुअल में वो क्या था, एक फेरो था, ठीक है। और जब लगभग 80 साल के बाद उस, आ, कॉफिन से या कब्र से जब उनकी बॉडी को निकाला गया, आ, टुट की बॉडी को बाहर निकाला गया, तो सीटी स्कैन वगैरह और एक्सरेज वगैरह सब किए गए थे। तो अराउंड 80 ईयर्स के बाद जो है सीटी स्कैन किया गया था, ठीक है। अब देखते हैं इस पर क्वेश्चंस क्या-क्या बनते हैं, इनकी हेल्प से आपको और भी अच्छे से ये क्लियर हो जाएगा। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, who is he in the above passage, यानी इस पैसेज के अंदर ही जिसके बारे में बात हो रही है वो कौन है। तो बेसिकली कौन है वो, टुट ही है। सो किंग टुट कह सकते हैं हम। इसके अलावा टुट भी अगर लिखेंगे तो वो भी सही होगा, फेरो या पेरोहा, फेरो टुट कहेंगे वो भी करेक्ट होगा। राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है? आगे बढ़ें। Next is, who is the author of the chapter from which the above extract is taken? Now it is again quite an easy question.
ए आर विलियम्स या एन विलियम्स भी हम लिख सकते हैं, ए डबल एन एन। अब यहाँ मैं एक छोटी सी बात ये बता दूँ, हो सकता है आपको ये लगता हो कि मैम इतना इजी सा क्वेश्चन है, पता है हमें कौन है और इस तरीके से आ, इतना इजी ऑथर वाले नेम का क्वेश्चन पूछने की क्या ज़रूरत है। तो स्टूडेंट बेसिकली क्या होता है, अभी आपको मालूम है हम कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो आपका दिमाग जो है पूरी तरीके से सेटल रहता है कि हाँ इस चैप्टर की ही बात हो रही है और इस चैप्टर का ऑथर ये है। बट कई बार क्या होता है, एग्ज़ाम में जब हमारे पास हमारे सामने एक्सट्रैक्ट होता है तो कई बार ऐसा होता है कि उस एक्सट्रैक्ट को पढ़कर हमारे लिए आइडेंटिफाई करना आ, हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन से चैप्टर से है। ठीक है, अब जैसे टुट पढ़ते हैं तो हमें बिल्कुल समझ में, क्लियरली समझ में आ जाएगा कि discovering tut से ही है। बट स्टिल कई बार ऐसे पैसेजेस या एक्सट्रैक्ट्स होते हैं जो हमें अचानक से याद नहीं आते, या फिर याद आ जाता है कौन से चैप्टर से है लेकिन लिखा किसने है उस चैप्टर को, उसमें हमें कन्फ्यूजन होना होता है। ये क्वेश्चन यहाँ लाने का मेन पर्पस ये है कि आपको हर चैप्टर का, हर ऑथर, हर पोम के पोएट या पोएटेस वो याद अच्छे से होनी चाहिए, क्योंकि एग्ज़ाम के अंदर सब जम्बल्ड रहता है, कहाँ से कहीं से भी कोई सा भी पैसेज आ सकता है, किसी भी राइटर का या पोएट का नाम पूछा जा सकता है, तो आपको वो ध्यान रहना चाहिए, कोई कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए। ठीक है, क्लियर है, आगे बढ़ें। Next is what do you understand about the word pharaoh, मतलब इसका मतलब क्या है। स्टूडेंट्स बेसिकली एक तरीके की उपाधि होती है, ये एक टाइटल होता है जो इजिप्ट के किंग्स और क्वींस को दिया जाता है। It is a title given to the kings and queens of ancient Egypt. Ancient Egypt का मतलब एंशिएंट मतलब पौराणिक, यानी पुराने समय या पहले के समय में जो राजा महाराजा या जो रानियाँ होती थी उन्हें ये उपाधि या ये टाइटल दिया जाता था फेरोह का। राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है? Next is find a word from the given extract which means the same as form a theory or conjecture about a subject without firm evidence. यानी आपको ये जो कोट्स के अंदर जो लिखा हुआ है उसका आपको मीनिंग बताना है एक शब्द में, यानी ये अर्थ कौन से शब्द का है और वो शब्द इस एक्सट्रैक्ट में होना चाहिए। फॉर्म अ थ्योरी और conjecture about a subject with, uh, without firm evidence, मतलब पुख्ता सबूत नहीं होने के बावजूद अपना ही कोई थ्योरी बना लेना, अपने ही कोई विचार बना लेना, तो बेसिकली इसे कहते हैं स्पेक्यूलेशंस, राइट। तो यहाँ है स्पेक्यूलेटेड, ये वर्ड जो है इस्तेमाल किया गया है इस एक्सट्रैक्ट में। ये स्पेक्यूलेशंस वगैरह लगाई गई थी ना कि किस तरीके से हमारे टुट की डेथ हुई थी, किसी को भी रियल नहीं मालूम, रियल रीज़न क्या है उनकी डेथ का वो किसी को नहीं पता कि बीमार हो गए थे या किसी लड़ाई में या किसी ने मर्डर कर दिया था, एक्चुअल में किसी को नहीं पता, कोई पुख्ता सबूत नहीं है, लेकिन सबने यही अंदाजे और यही अनुमान लगाए कि शायद उनका मर्डर हुआ था। So the speculations were that he was murdered. Right students, clear है? अच्छे से यहाँ तक समझ में आया? स्टूडेंट्स जहाँ पर भी आपको कोई भी डाउट हो, छोटा सा भी, तो आप ज़रूर उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछिए, मैं डेफिनेटली उसको आंसर करूँगी। राइट, यहाँ तक सब क्लियर है?
और इसी के साथ आप इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और इसे शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि मैंने अक्सर देखा है कि स्टूडेंट्स ना आ जाते हैं, कमेंट्स भी इनफैक्ट कर देते हैं, लेकिन लाइक एंड शेयर करना भूल जाते हैं, तो वो नहीं कर होना चाहिए, ठीक है। लाइक भी ज़रूर से ज़रूर करें वीडियो को। Now next is Carter Howard Carter, Howard Carter, that is, was a British archaeologist who in 1922 discovered Tut's tomb after years of uh, futile searching. Its contents, though hastily ransacked in antiquity, were surprisingly complete. They remain the richest royal collection ever found and have become part of the Pharaoh's legend. Stunning artifacts in gold, their eternal brilliance meant to guarantee resurrection, caused a sensation at the time of the discovery and still get the most attention. But Tut was also buried with everyday things he would want in the afterlife. Board games, a bronze razor, linen undergarments, cases of food and wine. तो यहाँ पर इसमें ये बताया गया है कि किसने उसको ढूंढा था, वो जो टुट की जो कब्र है किस किसने ढूंढा था। यहाँ देखिए टूम, टूम का मतलब ही होता है कब्र, ठीक है। तो टूम यहाँ पे कब्र है, तो वहाँ पर किसने उस कब्र को ढूंढा था, उस कब्र में फिर क्या-क्या मिला, क्या-क्या चीज़ें थी, ये सारी बातें इस एक्सट्रैक्ट में हमें पता चली हैं और वो चीज़ें कैसी थी और कौन-कौन सी चीज़ें थी, ये सब बताया गया है इसके अंदर, ठीक है। और ये भी बताया गया है कि हालांकि टुट की जो बॉडी थी वो डैमेज्ड थी लेकिन कंप्लीट थी। ऐसा नहीं है कि कोई हाथ गायब था या कोई पैर गायब था, ऐसा नहीं था, कंप्लीट थी, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चंस क्या-क्या बने हैं। Who found King Tut's mummy, मतलब इन ममी, मतलब ये जो इनकी जो ममी थी या बॉडी है टुट की, वो किसने ढूंढी थी? तो किसने ढूंढी थी स्टूडेंट्स? हावर्ड कार्टर ने। हावर्ड कार्टर वो एक ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट थे, ठीक है। Next is what was the mummy laden with. Laden का मतलब स्टूडेंट्स मैंने पहले भी आपको कई बार एक्सप्लेन किया है। लेडन का मतलब होता है एकदम लदा हुआ या भरा हुआ। तो यहाँ पर बात हो रही है कॉफिन की, उस कॉफिन की जिसके अंदर आ, जो ये ममी है, टुट की जो ममी है या जो उनकी जो डेड बॉडी है वो आ, वो है, तो उसके अंदर वो भरी हुई किससे थी, वो जो कॉफिन है या ताबूत है वो किन चीज़ों से भरा हुआ था, बेसिकली ये पूछा गया है। तो बहुत सारी चीज़ें थी students. Mummy was laden with gold, तो बहुत चीज़ें बहुत सारी थी लेकिन सब गोल्ड से बना हुआ आइटम था। बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी, इतने आर्टिफैक्ट्स थे जो गोल्ड से बने हुए थे, सोने से, तो बहुत ही कीमती आइटम्स थे सभी के सभी।
Next is why were kings laden with riches. Riches का मतलब क्या होता है? कीमती चीज़ें। इसको दौलत शोहरत समझाने के लिए भी इस शब्द को इस्तेमाल किया जाता है, रिचेस। ठीक है, तो ये इतना सारा दौलत शोहरत, इतना सारा कीमती सामान जो है इनकी डेड बॉडी के साथ क्यों रखा गया था, ताबूत में सब क्यों रखा गया था और कब्र में क्यों दफनाया गया था इनकी बॉडी के साथ? वाई इट वाज सो? क्योंकि एंशिएंट इजिप्शियन थ्योरीज के अकॉर्डिंग ये माना जाता है कि आफ्टर लाइफ के अंदर भी इंसान जीता है, मतलब वो भी एक लाइफ होती है, लाइफ के बाद लाइफ होती है। ठीक है, तो वो ही कंफर्टेबली जिए, तो टुट जो है कंफर्टेबली रहे उस लाइफ में, इसलिए it was believed that mummies could enjoy the riches in the afterlife. अब यहाँ पर इस लाइफ के अंदर जिसमें जी रहा था उसमें तो वो टुट बनकर जी रहा था, और जब डेथ हो गई है तो यानी अब मर जो गया है तो परलोक से धार रहा है, तो उसमें वो जो टुट है वो ममी बनकर जी रहा है, तो ममी ऑफ टुट, तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, उसके साथ सारा सामान होना चाहिए। तो ये चूँकि माना जाता है इसीलिए ये सारी जो चीज़ें हैं, कीमती कीमती सामान इनके साथ दिए रखे जाते हैं ताबूत के अंदर। राइट, क्लियर है? आगे बढ़ें। Next is what is artefact. Artefact basically होता क्या है? बेसिकली मैन मेड ऑब्जेक्ट जो होते हैं स्टूडेंट्स, मैन मेड ऑब्जेक्ट्स होते हैं यूजुअली uh, कीमती चीज़, जैसे कोई uh, गमला ही बना दिया या पॉट बना दिया, और यहाँ पर ये आर्टिफैक्ट्स जो है वो गोल्ड वाले हैं। इस चैप्टर के अंदर जितने भी आर्टिफैक्ट्स हैं वो बहुत ज़्यादा ही कीमती हैं, गोल्ड के हैं, और उनकी जो कारीगरी है वो इतनी शानदार है कि सभी को बहुत पसंद भी आई, राइट। मतलब सभी को का मतलब ये है कि जैसे ही आ, पता चला कि किस तरीके के आर्टिफैक्ट्स मिले हैं कॉफिन के अंदर, टुट के कॉफिन के अंदर, तो पूरी आ, दुनिया में एक सनसनी सी फैल गई थी, यानी पूरी खबर ही इतनी तेज़ फैली थी और सब लोग काफ़ी इससे चौंक भी उठ गए थे, क्योंकि पहली बार ऐसा कुछ सामने आया था कि किसी के डेथ हो जाने पर उसकी डेड बॉडी के साथ इतनी सारी चीज़ें दफनाई जाती हैं। पहली बार किसी ने ये प्रत्यक्ष देखा था, ठीक है, तो न्यूज़ के माध्यम से पता चला था सभी को। आई होप ये आपको अच्छे से क्लियर है स्टूडेंट्स। अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एक्सट्रैक्ट जो है वो है Carter really had little choice. If he hadn't cut the mummy free, thieves uh, most certainly would have uh, circumvented the guards and ripped it apart to remove the gold. In Tut's time, the royals were fabulously wealthy and, and they thought or hoped they could take their riches with them. For his journey to the great beyond, King Tut was lavished with glittering goods, precious collars, inlaid necklaces and bracelets, rings, amulets, A ceremonial apron, sandals, sheaths for his fingers and toes, and, and the now iconic inner coffin and mask, all of pure gold. अब यहाँ बेसिकली बता रहा है कि किस तरीके से कार्टर को थोड़ा सा डैमेज करना पड़ गया था उस मम्मी को, उसे हटाने के लिए, उस कॉफिन से अलग करने के लिए। वो मजबूर इसलिए थे क्योंकि पहले डिवाइसेस या जो भी टूल्स होते थे वो आर्कियोलॉजिस्ट जो यूज़ करते थे वो इतने अच्छे नहीं होते थे, इतनी बेहतर क्वालिटी के नहीं होते थे और इतने ऑप्शंस नहीं होते थे। तो इस वजह से उनके पास जो कुछ था उसी से ही काम चलाना पड़ा। इसके अलावा ये डर भी था कि अगर इन्होंने ऐसे की ऐसी अगर छोड़ दी इस मम्मी को तो बिल्कुल संभव है कि जो चोर हैं वो आकर ये जितना भी सोना है या जो भी है वो लूट कर ले जाएं, तो काफ़ी नुकसान हो सकता है। इसलिए वो मजबूर थे कुछ हद तक मम्मी को नुकसान पहुंचाने के लिए। राइट स्टूडेंट्स, तो यही सब इसमें बताया गया है। और फिर बताया गया है कि कितनी सारी जो भी चीज़ें थी जिसको लूटा जा सकता था वो चीज़ें कौन-कौन सी थी, वो सब इसमें बताया गया है कि एकदम प्योर गोल्ड की, आ, के सामान थे। राइट, यही सब वो आर्टिफैक्ट्स थे। अब देख लेते हैं स्टूडेंट्स पे क्वेश्चंस कौन से बनते हैं। To separate Tut from his adornments, Carter's men removed the mummy's head and sever-, severed nearly every major joint. Once they had finished, they resa-, reassembled the remains on a layer of sand in a wooden box with padding that concealed the damage. Uh, the bed where Tut now rests. अब इसका, इसमें ये बताया गया है कि किस तरीके से एक एक जॉइंट को जो है तोड़ तोड़ कर निकाला गया था। टुट की बॉडी का हर जॉइंट तोड़ कर निकाला गया था। सबसे पहले सर को निकाला गया था और उसके बाद हर एक लिम्ब को तोड़ तोड़ के बाहर निकाला गया था। फिर उसको फिर से रीअसेंबल किया। रीअसेंबल का मतलब फिर से सही तरीके से, अ, रखा गया उसको, ठीक है, अ, ऐसे जमाया गया, ऐसा नहीं कि हाथ नीचे पैर ऊपर कहीं पर कुछ भी रख दिया, ऐसा नहीं, अच्छे से जमाया गया। एक वुडन बॉक्स के अंदर रखा और वुडन बॉक्स को यानी जो लकड़ी का जो ये ताबूत था उसको जो पहले जो असली जहाँ पर वो पहले ताबूत असली ताबूत जो रखा हुआ था ना उसकी जगह पर उस लकड़ी के ताबूत को रख दिया गया। राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है? तो अब जो पहला क्वेश्चन है वो है what made Carter cut the mummy free. किसकी वजह से, क्यों कार्टर ने ये डिसीजन लिया कि मम्मी को यहाँ से फ्री करने की ज़रूरत है, यानी काट, काट कर निकालने की ज़रूरत है। Carter cut the mummy free as he was afraid of the thieves. उनको डर था कि कहीं चोर लुटेरे आके कहीं इस मम्मी को ज़्यादा नुकसान ना पहुंचा दे। कम से कम अभी हमारे पास भले पीसेस में सही वो मम्मी है तो सही एटलीस्ट, और वो भी पूरी है, कंप्लीट है, यानी सेट कंप्लीट है, तो ऐसा नुकसान नहीं होगा। तो मम्मी तो है ही ना यहाँ पर, नुकसान नहीं होगा, ठीक है। लेकिन अगर एज it is ही छोड़ दिया तो हो सकता है उसको बहुत चकनाचूर कर दें, मम्मी को तोड़ फोड़ ही दें एकदम, ये सारे गोल्ड के पीसेस और ये सब निकालने की वजह से। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next is identify the literary device used in glittering goods. It's very easy students. Glittering goods दोनों में ही क्या आ रहा है? जी एंड जी। और मैंने ये आपको पहले भी सिखाया हुआ है कि कभी भी जब कोई लिटरेरी डिवाइस, देखिए लिटरेरी डिवाइस है, यहाँ पोएटिक डिवाइस नहीं लिख कहा गया है। लिटरेरी डिवाइस इसलिए कहा गया है क्योंकि ये किसी पोएम से नहीं, एक टेक्स्ट से, एक लिटरेरी टेक्स्ट या चैप्टर से लिया हुआ है, राइट। यहाँ पर आप ये भी देखिए कि जी और जी दोनों में ग का साउंड आ रहा है, दोनों ही वर्ड्स में जो सबसे पहला लेटर है उसे हम कंपेयर कर रहे हैं और रिपीटिशन आ रहा है। ठीक है, इसके अलावा मैंने आपको ये भी एक चीज़ सिखाई हुई है कि इतनी सारी, अ, पोएटिक डिवाइसेस हैं, लिटरेरी डिवाइसेस हैं, आइडेंटिफाई करना कई बार मुश्किल हो जाता है। तो सबसे ज़रूरी है कि शुरुआत हमेशा ऑलिट्रेशन से करनी चाहिए क्योंकि it is one of the most commonly used, uh, poetic devices या लिटरेरी डिवाइसेस। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लियर है? आगे बढ़ें। Next is what belief did ancient Egyptians hold. मतलब एंशिएंट इजिप्शियंस तो जो थे, पहले के समय के जो इजिप्शियन लोग थे या मिस्र लोग, मिस्रवासी जिन्हें कहा जाता है, वो क्या मान्यता रखते थे? बिलीफ का मतलब भरोसा, कि भाई क्या भरोसा या क्या विश्वास रखते थे, उनका क्या ख्याल क्या होता था उनका। Ancient Egyptians believed that they could take their riches with them posthumously. Posthumously का मतलब क्या होता है? मरण उपरांत, यानी डेथ के बाद। यानी अगर मैं कहूँ that, uh, his book was published posthumously, ठीक है, कि भाई उस व्यक्ति की जो किताब है वो पोस्टह्यूमसली पब्लिश हुई का मतलब ये है कि उस व्यक्ति की प-, अ, जो किताब है वो उस व्यक्ति की डेथ जब हो गई तो उसकी डेथ के बाद पब्लिश हुई थी, यानी वो खुद अपनी किताब को पब्लिश होते हुए देख नहीं सका। ठीक है, तो ये पोस्टह्यूमसली होता है, मरण उपरांत। तो यहाँ पर ये माना जाता है, एंशिएंट इजिप्शियंस ये मानते हैं कि मरने के बाद भी हमारी जितनी भी दौलत शोहरत हमारे पास है ना, वो हम लेकर अपने साथ लेकर जा सकते हैं। और मरने के बाद का हमारा जो जीवन होता है ना, उसके अंदर उस दौलत शोहरत को हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ख्याल थे, अ, एंशिएंट इजिप्शियंस के। ठीक है, क्लियर है, अच्छे से समझ में आया। It's quite an interesting belief, थोड़ा सा मज़ेदार ख्याल है। ऐसा क्या सचमुच में होता है? नहीं। तो यहाँ पर, अ, ऑल्दो काफ़ी, अ, अलग थलग से ख्याल है यहाँ पे, और यही कहीं ना कहीं कारण रहा कि क्यों जो ममी मिली ना, उसके साथ, उस ममी के साथ इतना सारा गोल्ड और इतना सब कुछ देखने को मिला। राइट स्टूडेंट्स, क्लियर? आगे बढ़े। Okay, what do you understand by the word circumvent? इसका मतलब क्या है? सर्कमवेंट करने का मतलब क्या होता है? It means to find a way around an obstacle specially cleverly और इलीगली। यानी सर्कमवेंट का मतलब होता है किसी भी गैर कानूनी तरीके से या किसी भी गलत तरीके से किसी भी समस्या का हल निकाल लेना।
यहाँ पर जिस समस्या की बात मैं कर रही हूँ, कोई ज़रूरी नहीं है कि वो असली समस्या हो। फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे चोर उचक्के हैं, अगर उन्हें कहीं चोरी करनी है तो उसके लिए उनके सामने तो अगर कोई गार्ड प्रोटेक्ट कर रहा होगा, जिस भी चीज़ को चुराना है, मान लीजिए कोई डायमंड चुराना है या ख़जाना चुराना है, तो उस ख़जाने को जितने भी गार्ड्स प्रोटेक्ट कर रहे होंगे, तो देखा जाए तो ये सही है ना, प्रोटेक्शन तो देनी होती है, लेकिन जो चोर हैं उनके दिमाग में क्या ख्याल आएगा कि ये उनके सामने ये एक मुसीबत है, तो उस मुसीबत को क्रॉस पार करने के लिए, उसका इलाज करने के लिए ये गलत तरीका या गैर कानूनी तरीका भी अपना सकते हैं। जैसे गार्ड्स जो हैं उनको मार पीट सकते हैं या उनका you know उन्हें दे कैन किल देम, उनको जान से भी मार सकते हैं, ठीक है। तो वो किसी भी तरीके का नुकसान गार्ड्स को पहुंचा सकते हैं, जो कि बहुत ही गलत है और कानून की नज़र में भी गलत है, इसकी सज़ा मिलती है, इट्स अ क्राइम, अपराध है ये, ठीक है। तो ये मतलब होता है सर्कमवेंट का। आई होप आपको ये अच्छे से क्लियर है स्टूडेंट्स। आगे बढ़ते हैं। Next is the word the world's most famous mummy glided head first into the CT scanner brought here to probe the lingering medical mysteries of this little understood young uh, ruler who died more than 3300 years ago. All afternoon, the usual line of tourists, uh, tourists from around the world had descended into the cramped rock-cut tomb some 26 feet underground to pay their respects. इसका मतलब ये है स्टूडेंट्स कि किस तरीके से जो देश और दुनिया के सभी लोग जो है इस ममी को, इस ताबूत को, इस कब्र को देखने के लिए आते हैं। करीब 26 फीट गहराई में ये ज़मीन ज़मीन के करीब 26 फीट नीचे है ये जो चेम्बर है या ये जो कब्र है जहाँ पर टुट को दफनाया गया था, राइट। तो उसी की बात यहाँ कर रहे हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। तो यहाँ पे इसके और सीटी स्कैनर के बारे में भी बात हो रही है कि किस तरीके से उसे जितनी भी मिस्ट्रीज जुड़ी हुई हैं टुट की डेथ के साथ, वो आइडेंटिफाई करने के लिए भी सीटी स्कैन भी किया गया था, राइट। अभी क्वेश्चन है, which part of the mummy was first put into the CT scanner. सबसे पहले सीटी स्कैनर में कौन सा हिस्सा कौन सा हिस्सा गुजरा था उस मशीन से टुट का? तो हैंड, हेड, लेग्स या नन ऑफ द अबाव, यानी हाथ, सर, पैर या इनमें से कोई भी नहीं। तो स्टूडेंट जो सबसे पहला हिस्सा था वो था उसका सर। ऑब्वियस सी बात है, मतलब ऐसा टेढ़ा मेढ़ा नहीं रखा हुआ था ना कि पहले हाथ सजा कर रखे हुए हैं, फिर पैर सजा के रखे हुए हैं, फिर कलाइयाँ, उसके बाद सर है, ऐसा नहीं है। जैसे बॉडी होती है उसी बॉडी में असेंबल किया हुआ है टुट की बॉडी को। सबसे पहले सर ही उस मशीन से गुजरा था, ठीक है, क्लियर है। Next is Which word as used in the extract means investigate, मतलब इन्वेस्टिगेट का मतलब क्या होता है, जांच पड़ताल करना। इसका कौन सा सिनोनिम है एक्चुअली, कौन सा ऐसा शब्द है जो एक्सट्रैक्ट में यूज़ किया हो? लिंगरिंग, डिसेंडेड, प्रोब या अंडरस्टूड। एक्सप्लेनेशन के दौरान मैंने अच्छे से आपको मीनिंग समझा है। इन्वेस्टिगेट मतलब प्रोब या प्रोबिंग, राइट? तो probe is the correct word, investigate ही करना या जांच पड़ताल करना, राइट? क्लियर है? आगे बढ़े। Next is the tomb was constructed in, मतलब ये जो कब्र है वो कब बनी थी, इन कंस्ट्रक्ट कहाँ बनी थी, sorry, constructed in earth, wood, gold, rock, कहाँ बनी थी बेसिकली? तो ये अगर आपको ध्यान है तो लिखा होता रॉक कट टूम, तो यानी रॉक में ही बनी हुई थी, यानी ऐसा नहीं कि ज़मीन खोद कर कर दी, नहीं, एक चट्टान है, मतलब वैली में, घाटी में बसा आ, थी ना ये सीमेट्री जो थी, तो यहाँ पे रॉक के अंदर जो है वो कब्र बनी हुई थी, रॉक कट टूम था वो। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लियर है? ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, तो इसे ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Next is to whom to whom is younger ruler being referred to in the above extract, यानी यंगर रूलर ना किसे कहा गया यहाँ पर, किसी राजा को, टुट को, अ न्यू स्केल या फिर the operator of CT scanner, CT scan को चलाने वाला जो चला रहा था, तो किसे कहा गया है? That young ruler was Tut. ठीक है, टुट को कहा गया है यंगर रूलर क्योंकि वो काफ़ी, वो बच्चा ही था जब वो रूल राज करता था। ठीक है, यहाँ पर अगर आप किंग से कंफ्यूज हो रहे हैं तो मत होइएगा, क्योंकि इस चैप्टर में काफ़ी सारे किंग्स के बारे में बात हुई है, जैसे अमेनोटेप के बारे में बात हुई है, अखानतैन के बारे में बात हुई है, ठीक है, उसके बाद टुट की बात तो हुई ही हुई है। तो यहाँ पर सिर्फ किंग के नाम से कंफ्यूज नहीं होना, सबसे precise and to the point answer है हमारा टुट, राइट? क्लियर है स्टूडेंट्स, अच्छे से समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं। Next is how deep was the tomb, यानी जो टूम या कब्र है वो कितनी गहराई में थी? 3300 ईयर्स, 33 साल गहराई में थी, 26 feet, about 26 feet, none of the above, 26 feet या लगभग 26 फीट या इनमें से कोई भी नहीं। तो करेक्ट आंसर है स्टूडेंट्स अबाउट 6 फीट। यहाँ इस तरीके के क्वेश्चंस आकर आपको थोड़े से परेशान कर सकते हैं, क्योंकि 26 फीट में और लगभग 26 फीट में, चूँकि ये आंसर एज इट इज़ आपके चैप्टर में दिया हुआ है, इट वाज अबाउट 26, तो यहाँ पर स्टूडेंट्स अबाउट 26 फीट यानी हमारा ऑप्शन सी जो है वो है करेक्ट आंसर। आई होप ये अच्छे से आपको क्लियर हो गया होगा। और इसी के साथ हमारा ये वीडियो यहाँ पर एंड होता है। कैसा लगा आपको ये video extract based questions of discovering Tut the saga continues इस चैप्टर के? ये वीडियो कैसा लगा वो तो बताइएगा ही, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक भी कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि बाकी स्टूडेंट्स को भी इसका बेनिफिट मिल सके। इसी के साथ अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी और इसी वक्त Magnet Brains Hindi को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें, क्योंकि यहाँ आपको मिल रहा है high quality education with all these top courses. Class 6 से लेकर क्लास 12 तक के सभी स्टूडेंट्स के लिए ये सारे कोर्सेज जो हैं अवेलेबल हैं स्टूडेंट्स, और वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके अलावा Magnet Brains English medium channel पे cbse बोर्ड अवेलेबल है केजी से लेकर क्लास 12 तक के स्टूडेंट्स के लिए, and again free of cost available है। यानी स्टूडेंट्स दोनों ही चैनल पे जो कोर्सेज अवेलेबल हैं वो हैं एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल, यानी फ्री एजुकेशन है। और फ्री एजुकेशन स्टूडेंट्स ज़रूर से ज़रूर उसका फ़ायदा उठाइए क्योंकि ये बहुत ही अच्छी एक अपॉर्चुनिटी है। इसके अलावा ई बुक्स और ई नोट्स भी अवेलेबल हैं स्टूडेंट्स। तो जो ई बुक्स हैं, जो ई नोट्स हैं और ई नोट्स जो हैं वो तो ऑर्गेनाइज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं ही, इसके साथ उसमें बहुत सारे प्रैक्टिस सेट्स भी अवेलेबल हैं जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित हो सकते हैं। और ये आपको मिलेंगे कैसे, लेकिन ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना होगा, वहाँ पर ई नोट्स और ई बुक्स दोनों के लिंक्स दिए हुए हैं। जैसे ही उन लिंक्स पर क्लिक करेंगे इन दोनों के बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन सामने आ जाएगी, तो सब कुछ आपको इनसे रिलेटेड पता फिर चल जाएगा। इस इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बाद अगर आपको चैनल से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट्स चाहिए तो Instagram, Telegram, Facebook, Twitter, WhatsApp, यहाँ हमें ज्वाइन करना मत भूलिए। दोनों ही चैनल्स को ज्वाइन कीजिए ताकि आपको सारी लेटेस्ट अपडेट्स मिल सकें, जैसे लाइव सेशंस की डिटेल्स मिल सके, टाइम टेबल क्या है, सब कुछ, क्या नए सब्जेक्ट को लेकर क्या नई चीज़ आ रही है, everything will get here. All right students, तो आखिर में फिर से एक बार बता दूं, डाउट होने पर पूछ लीजिए, वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिए, अपना वीडियो लाइक करना नहीं भूलना है, शेयर करना नहीं भूलना है और मोस्ट इंपॉर्टेंटली अपना ध्यान रखना नहीं भूलना है। तो अपना ध्यान ज़रूर से ज़रूर रखिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye and take care.